देश भर में उपचुनाव के परिणाम आए हैं, उससे बात स्पष्ट है कि देश भर में जो महंगाई की मार लोगों पे पड़ रही है, किसानों के खिलाफ जो कानून बनाए हैं, पेट्रोल डीजल सौ रुपये पार कर गया है, खाद मिल नहीं रही, इससे लोग नाराज़ हैं और जो व्यवस्था को चौपट करने का काम केंद्र सरकार ने किया है उसके विरोध में वोट पड़ा है। हिमाचल में पूरा स्वीप कांग्रेस पार्टी ने किया है, राजस्थान में जो दो सीटों पर उपचुनाव हुए वहाँ भारी अंतर से कांग्रेस पार्टी जीती है। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी कहीं तीसरे नंबर पर है, कहीं जमानत जब्त हो रही है, कहीं चौथे नंबर पर है। भाजपा जब सरकार में थी तो शासन चलाने लायक पार्टी नहीं रही और दुर्भाग्यवश आज वो विपक्ष के लायक पार्टी नहीं बची है। तो अंतर्विरोध है, लोगों ने बिल्कुल नकार दिया है और मैं समझता हूँ कांग्रेस पार्टी की जो शानदार जीत हुई है दोनों उम्मीदवारों की, वो कांग्रेस पार्टी को मजबूत करेगी। राहुल जी और सोनिया जी के नेतृत्व में जो हम लोगों ने आगे बढ़ने का काम किया है उसको जनता ने स्वीकार किया है और चाहे कर्नाटक हो, चाहे हिमाचल हो, चाहे राजस्थान हो, हर जगह शानदार प्रदर्शन रहा है। लोग अब थक चुके हैं, बदलाव चाहते हैं और भाजपा के शासन से लोग बहुत परेशान हैं, बात स्थापित हो चुकी है। ठीक है, समय रहते सब कुछ होगा। अभी उपचुनाव खत्म हुए हैं, मुझे लगता है कि बहुत जल्द जो जो अजय माकन जी ने कहा है उस पर एआईसीसी और प्रदेश की सरकार उस पर काम करेंगे, संगठन सरकार और मजबूत होगा। अब सिर्फ चौबीस महीने रह गए हैं कि जब दोबारा विधानसभा के चुनाव होंगे, तो जो पहले परिपाटी रही है यहाँ पर राजस्थान में कि एक पाँच साल सरकार कांग्रेस की रहती है फिर भाजपा की रहती है, उस पर विराम लगाना पड़ेगा और हम लोग मजबूती से आगे बढ़ेंगे, मुझे ये उम्मीद है। और कांग्रेस पार्टी मैं समझता हूँ इकलौती ऐसी पार्टी है देश भर में जो राष्ट्रीय स्तर पर भाजपा को चुनौती देकर उसको हरा सकती है। बाकी दल का सहयोग हम लेंगे, लेकिन कांग्रेस ही वो पार्टी है जो देश भर में मौजूद है, उसकी उपस्थिति है, वो कार्यकर्ता मजबूत हैं और भाजपा को चुनाव हराने का अगर कोई जिम्मा ले सकता है तो सिर्फ।